हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को आप खाली कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन का storage Khali करना है तो सबसे पहले तो आपको मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखी है, सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो आपको परमानेंट डिलीट करनी है, जिससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा। अगला काम करना क्या है, आपके फ़ोन में जितने भी ऐप हैं इन सभी ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए आप अपने फ़ोन के किसी भी ऐप को उंगली से आप दबा के रखिए, आपका ये छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन बना है इसे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा ऐप इन्फो का, इसमें आपको नीचे storage यूजेस पे टैप करना है, ठीक है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, पहले तो क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद क्लियर डेटा पे टैप करना है, तो आपका <coughs> ये पेज आता है क्लियर ऐप डेटा का, इसे ओके करना है। आपका ये डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप का डेटा क्लियर कर देना है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में जितने भी फालतू के ऐप है, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फ़ोन में इस्तेमाल नहीं करते उन सभी फालतू के ऐप को अनइंस्टॉल कर देना है, इससे भी storage खाली हो जाता है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होते हैं जिनके अंदर बैकअप सेटिंग होती है, ठीक है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिलती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है। यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए मैं अपने मोबाइल फोन की गैलरी को ओपन करता हूँ। इसमें आपको राइट साइड के टॉप पर एक प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे टैप करना है, ठीक है। आपका ये पेज आएगा, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। अगर आपकी ये बैकअप सेटिंग यहाँ पे चालू रहती है ना, तो इसके ठीक नीचे ऑफ का बटन होगा या फिर do not backup लिखा होगा, उसे टैप करके बैकअप सेटिंग बंद कर देनी है, ठीक है। इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप के अंदर बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से आपको बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं ऐप्स की बैकअप सेटिंग को इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि अगर ये बैकअप सेटिंग चालू रह जाती है ना, तो इससे हमारे मोबाइल फ़ोन का इंटरनल storage जल्दी जल्दी फुल हो जाता है। तो इसलिए आपको इन बैकअप सेटिंग को बंद रखना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन का storage खाली भी रहेगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या है, आपको जो है मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आप फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आप ओपन करेंगे ना, इसमें सबसे ऊपर सर्च बार पे आपको टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। तो आपको जो है ना नीचे की साइड एक ऑप्शन मिलेगा, ये वाला erase all data factory reset का, फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में लाएगा, आपको नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है, इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन का storage खाली हो जाएगा। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपके फोन का storage खाली हो जाएगा, ठीक है।